पार्लियामेंट के बाहर जो है विपक्ष जोरदार तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहा है। संविधान की कॉपी के साथ विपक्षी नेता जो हैं इस वक्त संसद परिसर में मार्च निकाल रहे हैं। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, हंगामे के आसार रहने वाले थे, लेकिन उससे पहले पार्लियामेंट की कार्रवाई शुरू होने से पहले ही विपक्षी नेताओं ने विरोध शुरू कर दिया है। पार्लियामेंट सेशन के बाहर इंडिया ब्लॉक के नेता जो हैं वो मार्च कर रहे हैं। मार्च में सोनिया गांधी भी शामिल हैं, राहुल गांधी भी शामिल हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे समेत तमाम कांग्रेस पार्टी विपक्षी खेमे के दिग्गज नेता इस वक्त मौजूद हैं। वो संविधान की कॉपी लेकर जो है संसद परिसर में इस वक्त जोरदार तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से इंडिया ब्लॉक के जो नेता हैं वो जोरदार तरीके से इस वक्त विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तस्वीरें सामने आ गई, तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से हंगामे के आसार रहने वाले हैं संसद के अंदर। संसद के अंदर कार्रवाई चल रही है, बाहर विपक्षी नेता जो हैं वो लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे तस्वीरों में मल्लिकार्जुन खड़गे, इसके अलावा सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत कांग्रेस पार्टी के तमाम दिग्गज, इसके अलावा इंडिया ब्लॉक के तमाम जो नेता हैं वो इस वक्त जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, नारेबाजी हो रही है संसद परिसर में। संसद के अंदर नहीं गए हैं इंडिया ब्लॉक के एक भी नेता, एक साथ एंट्री करने की तैयारी है। हाथ में संविधान की कॉपी, अखिलेश यादव की भी मौजूदगी है। आप देख पा रहे होंगे तस्वीरों में मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, अखिलेश यादव समेत विपक्षी खेमे के तमाम वो सांसद इस वक्त मौजूद हैं पार्लियामेंट के परिसर में, लेकिन अंदर कोई नहीं जा रहा है। केवल एनडीए के सदस्य जो हैं, एनडीए के जो सांसद हैं वो शपथ ले रहे हैं। फिलहाल ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं किस तरीके से हंगामा होने के आसार रहने वाले थे, लेकिन विपक्षी जो नेता हैं, विपक्षी जो सांसद हैं, उन्होंने बायकॉट कर दिया है। सोनिया गांधी तस्वीरों में आपको नजर आ रही होंगी। सोनिया गांधी भी आज संविधान की कॉपी लेकर पहुंची हैं। आपने देखा होगा जब लोकसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रचार चल रहा था उस वक्त विपक्षी नेता जो थे, खासकर कांग्रेस पार्टी के नेता, वो हाथ में संविधान की कॉपी लेकर विरोध प्रदर्शन करने के लिए बाकायदा नजर आ रहे थे मंच पर जब वो रैली को संबोधित करते थे। और आज पार्लियामेंट की कार्रवाई शुरू होने से पहले की तस्वीरें हैं ये। देखिए किस तरीके से विपक्ष ने जबरदस्त तरीके से विरोध प्रदर्शन किया है संसद परिसर के अंदर। विपक्ष अंदर नहीं जा रहा है संसद के अंदर, विपक्ष बॉयकॉट कर रहा है पार्लियामेंट सेशन की कार्रवाई का। कह रहा है कि प्रोटेम स्पीकर से लेकर तमाम ऐसे मुद्दे हैं, उन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने की तैयारी है, लेकिन संसद परिसर में इस वक्त जोरदार तरीके से विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, संसद भवन के अंदर कार्रवाई चल रही है सदन की, और बाहर विपक्षी नेता, विपक्षी सांसद जोरदार तरीके से मोदी सरकार के खिलाफ हल्ला बोले हुए हैं। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं, क्या कुछ कह रहे हैं, क्या कुछ नारेबाजी हो रही है, हम आपको सीधे सुनवाते हैं किस तरीके से सरकार के खिलाफ हल्ला बोल रहे हैं।
बंद करो, बंद करो, बंद करो, ये दादागिरी बंद करो, संविधान का रक्षा करो।
संविधान को रक्षा करो, संविधान को खत्म करना बंद करो। बचाओ, बचाओ, संविधान बचाओ। तानाशाही बंद करो, बंद करो, बंद करो। ये दादागिरी बंद करो, संविधान को रक्षा करो, संविधान को रक्षा करो, संविधान को खत्म करना बंद करो, बंद करो। संविधान का तोड़ना बंद।
तरीके से हंगामा हो रहा है संसद परिसर में, लेकिन अब संसद के अंदर सोनिया गांधी पहुंच गए। विपक्षी सांसदों का पार्लियामेंट के अंदर पहुंचना शुरू हो गया। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, मल्लिकार्जुन खड़गे, सो राहुल गांधी जो है हाथ में हाथ पकड़कर बाकायदा संसद भवन के अंदर जा रहे हैं। इंडिया ब्लॉक के नाता नेता जो है वो एक साथ एंट्री कर रहे हैं संसद भवन के अंदर। सीधी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर इस वक्त। जोरदार तरीके से हंगामा प्रोटेस्ट करने के बाद विपक्षी जो सांसद हैं, इंडिया ब्लॉक के सांसद हैं, वो अब पार्लियामेंट के अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी वो संसद की कार्रवाई में जो है भागीदारी अपनी सुनिश्चित करने के लिए अंदर जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले उन्होंने जबरदस्त तरीके से विरोध प्रदर्शन किया और सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस पार्टी के दिग्गज जितने भी सांसद हैं सभी की यहाँ पर मौजूदगी है। विपक्षी खेमों की तरफ से तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, इसके अलावा जो भी सहयोगी दल हैं इंडिया ब्लॉक के, वो सभी यहाँ पर मौजूद रहे। खासकर आज मुख्य भूमिका में सोनिया गांधी नजर आ रही हैं और राहुल गांधी भी हालांकि इन तस्वीरों में आपको दिखाई देंगे। राहुल गांधी भी जबरदस्त तरीके से इस विरोध मार्च में शामिल हुए हैं, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे और सोनिया गांधी को आप देख सकते हैं, हाथ में संविधान की कॉपी है सभी विपक्षी सांसदों के हाथ में, और जोरदार तरीके से मोदी सरकार को आईना दिखाने के लिए, मोदी सरकार के खिलाफ हल्ला बोलने के लिए यहां पर संविधान की कॉपी लेकर पहुंचे हैं। संविधान की कॉपी लेकर बाकायदा संसद परिसर में विपक्षी नेताओं ने, विपक्षी सांसदों ने, इंडिया ब्लॉक के नवनिर्वाचित सांसदों ने यहां पर जो है जोरदार तरीके से प्रदर्शन किया। आपको बता दें अंदर सदन की कार्रवाई चल रही है, जहां पर एनडीए के जो सांसद हैं वो इस वक्त सांसद पद की शपथ ले रहे हैं, तो दूसरी तरफ संसद परिसर में यानी Parliament Session की कार्रवाई के बाहर संसद परिसर के अंदर विपक्षी सांसद जोरदार तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं। सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं टीवी स्क्रीन पर। जोरदार हंगामा होने के आसार हैं संसद की कार्रवाई के अंदर, लेकिन किस तरीके से विरोध प्रदर्शन हो रहा है ये तस्वीरें देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि संसद के अंदर आज क्या कुछ होने वाला है। विपक्ष क्यों प्रदर्शन कर रहा है, इसके पीछे भी कई बड़ी वजह है। पहली बड़ी वजह है प्रोटेम स्पीकर के पद को लेकर। कांग्रेस मांग कर रही है कि उनके सांसद जो हैं सुरेश, वो आठ बार के सांसद हैं, उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया जाए, लेकिन बीजेपी ने सात बार के सांसद अपने सांसद जो है भर्तृहरि महताब को है वो बना दिया है। तो कुल मिलाकर इसी को लेकर हंगामा शुरू हो गया। फिलहाल सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से हंगामा हो रहा है Parliament Session के बाहर, यानी संसद परिसर के अंदर ये प्रोटेस्ट हो रहा है। बीजेपी सांसद जोरदार तरीके से जो है यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सीधी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। मल्लिकार्जुन खड़गे आ, कुछ कह रहे हैं, हम आपको सुनवाते हैं।
उसमें सारी जनता हमारे साथ दी, लेकिन मोदी जी संविधान को तोड़ने की कोशिश किए, इसीलिए आज सभी पार्टी के नेता लोग एक होकर ये जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पर जो गांधी स्टैचू थी और वहीं पर हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं। नेहरू बाबा साहब अंबेडकर की वहाँ थी और गांधी जी की यहाँ थी, यानी हर नॉर्म्स को, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को तोड़ रहे हैं। इसीलिए आज हम ये दिखाना चाहते हैं, भाई मोदी जी आप संविधान के तहत चलिए।
इमरजेंसी की बात
नहीं, देखो सौ बार यही बात बोलेंगे और इमरजेंसी के पचास साल हो रहे बोले तो तुम इमरजेंसी से without declaring emergency you are doing it. इसीलिए हर बार वही बात बोल के आप कितने दिन ऐसा ही अपनी हुकूमत करना चाहते हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ।